दोस्तों, आज हम लोग omni gel cream के बारे में जानेंगे। इस क्रीम का उपयोग दर्द, मोच और तनाव से जल्दी राहत पाने के लिए किया जाता है। इस जेल को शरीर पर आप कहीं भी लगा सकते हैं, जैसे जहां पर चोट है, मोच है, पुराना से पुराना दर्द भी है, ज्वाइंट्स यानी जोड़ों में दर्द है, तब आप ऐसी जगह पर इस क्रीम को लगा सकते हैं। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि omni gel cream का उपयोग किस किस दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है, इस क्रीम को कैसे लगाना है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसका प्राइस कितना है, इसके कॉम्पोजिशंस क्या क्या हैं और इस क्रीम को कौन सी कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। तो दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखें ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और अगर आप लोग मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसे नॉलेजेबल वीडियोज़ हमेशा लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रणधीर, आप लोग का अपना YouTube channel medicine enquiry and health tips में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, omni gel cream 10 ग्राम, 20 ग्राम, 30 ग्राम या फिर इससे अधिक क्वांटिटी में भी आता है। अगर हम लोग 10 ग्राम के ट्यूब की कीमत की बात करें तो इसे आप चौवन रुपये के लगभग मेडिकल स्टोर में आसानी से खरीद सकते हैं। और दोस्तों, आप जैसे ही बड़े वजन के ट्यूब खरीदेंगे आपको कीमत भी उसी के अनुसार लगेगी। Omni gel cream को सिप्ला लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर इसमें मौजूद कंटेंट्स यानी composition की बात करें तो इसमें virgin linseed oil, diclofenac diethylamine, diclofenac sodium, methyl salicylate, menthol और बेंजाइल अल्कोहल होता है। Omni gel cream इन सभी का मिश्रण होता है। अब हम लोग इसके फ़ायदे और इसके उपयोग के बारे में जानते हैं कि इस क्रीम का उपयोग किन किन दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों, इस क्रीम को हमेशा शरीर के बाहरी त्वचा पर लगाना है, कभी भी इसे इंटरनल वाली जगहों पर यूज़ नहीं करना है। Omni gel को मांसपेशियों के दर्द से राहत पाने के लिए यूज किया जाता है, जैसे अगर खेलने के दौरान, कुछ काम करने के समय या फिर एक्सरसाइज करने के दौरान मांसपेशी में दर्द हो जाता है तो इस क्रीम को लगा सकते हैं। इसके अलावा कमर में मोच या खिंचाव हो जाने पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही महिलाओं के पीरियड्स पर कमर में होने वाले दर्द से राहत पाने के लिए भी इस क्रीम को लगा सकते हैं। इसके अलावा पीठ का दर्द या जोड़ों का दर्द होने पर भी इस क्रीम को लगा सकते हैं। साथ ही रीढ़ की हड्डी में दर्द, गर्दन में दर्द, कमर और कुल्हे में दर्द, घुटनों में दर्द, गठिया या फिर साइटिका के दर्द से राहत पाने के लिए भी omni gel cream का यूज करना बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, कुल मिलाकर शरीर के बाहरी जगह पर किसी भी प्रकार के दर्द, मोच और खिंचाव से राहत पाने के लिए इस क्रीम का यूज करना फायदेमंद होता है। अब हम लोग इस क्रीम के साइड इफेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके साइड इफेक्ट ना के बराबर देखे गए हैं। बस इसका एक ही साइड इफेक्ट है कि शरीर में कुछ दाने हो सकते हैं जो कि रेयर है, लेकिन फिर भी अगर आपको होता है तो इस क्रीम का इस्तेमाल करना बंद कर दें।
दोस्तों, इसे आप अपने दर्द के अनुसार दिन भर में चार से पाँच बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी रात को सोने से पहले इस क्रीम को लगाकर हल्के हाथों से थोड़ी देर मालिश ज़रूर करें, इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। और दोस्तों, कभी भी आप इस क्रीम को लगाएं तो हल्के हाथों से ही मालिश करें। दोस्तों, शरीर में दर्द होने का एक और मेन कारण है, वो है शरीर में Uric acid के लेवल का बिगड़ जाना। तो मैंने Uric acid से रिलेटेड एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है। अगर आपको Uric acid के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन लेनी है, जाननी है, तो ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, आप जाकर ज़रूर देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो दोस्तों, मैं ummid karta hun ki aap log ko is video se related har ek chij aasani se samajh mein aa gayi hogi. Fir bhi agar aap log ke man mein kisi tarah ka sawal ya sujhav hai to please comment section mein jarur puche, ham uska time to time jarur reply karenge. Agar ye video aap log ko achha laga hai to please mere video ko like karein, share करें और mere channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।